Hello everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs and welcome to our official YouTube channel. आज के सेशन के अंदर हम लोग गाइस आपके upcoming examination MAHATRANSCO MAHADISCOM assistant engineer diploma engineer trainee and graduate engineer trainee के लिए जो हमने सुपर थर्टी expected MCQ series start किए उसका हम लोग क्लास थ्री डिस्कस करने वाले। काफी इंपॉर्टेंट से क्वेश्चन रहने वाले गाइस और ये सभी जो क्वेश्चन है आपके एग्जामिनेशन में पूछे ही जाते हैं। सो आपको सेशन को अच्छी तरीके से एंड तक देखना होगा और कोई भी क्वेरी आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। I hope आपने अभी तक के हमारे Electrical Engineering MCQs के चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा गाइस। अगर आपने नहीं किया होगा तो अभी करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा सो that आप अपकमिंग नोटिफिकेशन कोई भी मिस ना कर सको। अब देखिए एक चीज बताना चाहता हूँ गाइस, जो सुपर थर्टी एक्सपेक्टेड सीरीज है हमने इसके अंदर काफी सारे कॉन्सेप्ट्स को भी इंक्लूड किया है सो that आपको जो है आने वाले एग्जामिनेशन में काफी हेल्प हो सको। ठीक है, ये आपके महाडिस्कॉम की जब भी हमारी स्केड्यूल एग्जामिनेशन है, diploma engineer trainee and graduate engineer trainee, इसके लिए इंपॉर्टेंट है ही है, साथ ही साथ आपके assistant engineer and above examination के लिए काफी ज्यादा यूजफुल है। एंड अदर स्टेट्स के भी अगर स्टूडेंट इसको देख रहे होगे तो इन सभी स्टूडेंट्स को ये देख ये जानना होगा कि ये सभी क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा यूजफुल रहने वाले। सो बिना किसी तरीके अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते हैं, लेकिन अगर आपने ये प्रीवियस सेशन अगर आपने नहीं देखा होगा तो उसकी जो लिंक है आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देता हूँ या फिर वीडियोस के सेक्शन में जाकर इसको आप देख सकते हो। काफी important and to the point concept हमने इसके अंदर गो थ्रू किया है। अभी हम लोग बिना किसी तरीके क्वेश्चन को शुरू करते हैं और देखते हुए हमारा सबसे पहला question. Question is for a synchronous motor the nature of speed torque characteristics if the torque on a y axis and speed is on a x axis is dash. ठीक है, अब देखिए किस कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है, सिंक्रोनस मोटर के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है और क्या बताया गया है जो स्पीड टॉर्क कैरेक्टरिस्टिक्स का नेचर है वो किस तरीके से रिप्रेजेंट होगा अगर हमने जो है टॉर्क वाई एक्सिस पे प्लॉट किया एंड स्पीड जो है हमने एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस पे प्लॉट की तो। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन होता है कि बहुत सारे एग्जामिनेशन में क्या होता है, हम लोग ए के लेवल के एग्जामिनेशन में जब हम लोग डील करने के लिए देखते हैं उस केस में काफ़ी सारे छोटे छोटे कॉन्सेप्ट जो है हमारे फंडामेंटल होते हैं, लेकिन उसमें हमें काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट होता है। मोर और लेस हम लोग एग्जामिनेशन के पीयर प्रेशर में रहते हैं। अब देखिए अगर हम लोग बात करते हैं सिंक्रोनस मोटर की, तो ये जो रन होती है सिंक्रोनस मोटर वो रन होती है हमारी सिंक्रोनस स्पीड पे। ठीक है, जो हमारी सिंक्रोनस मशीन है, अब क्योंकि ये सिंक्रोनस स्पीड पे रन हो रहा है which is equal to 120 into F by P, इस फॉर्मूला से हम लोग सिंक्रोनस स्पीड को कैलकुलेट करते हैं। तो ये एक हमारी कांस्टेंट स्पीड मोटर है। अगर मान लो या जिस तरीके से हमने स्टेटमेंट में बताया गया कि अगर हमारे पास टॉर्क जो है तो वाई एक्सिस पे हमने प्लॉट किया, ठीक है, एंड अगर हमने जो स्पीड है, ठीक है, वो हमने एक्स एक्सिस पे प्लॉट की, ठीक है, यही तो हमें बताया गया कि जो टॉर्क है हमारा वाई एक्सिस पे आया, ठीक है, एंड एक्स एक्सिस पे हमने स्पीड ड्रॉ किया, ठीक है, तो हमारा जो कैरेक्टरिस्टिक्स किस तरीके से ड्रॉ होगा, बट ऑब्वियस है वो हमारा स्ट्रेट लाइन रहेगा जो पैरेलल रहेगा हमारे वाई एक्सिस के साथ में। ठीक है, क्योंकि जो हमारे यहाँ तक की स्पीड, let's consider अगर हमारे पास में frequency 50 hertz and number of poles are 4, ठीक है, तो 120 इंटू एफ which is हमारे पास में फ्रीक्वेंसी है 50 डिवाइड बाय पोल आर 4, ठीक है, यहाँ पे 30 into 50 will be equals to 1500 आरपीएम, ठीक है। बट ऑब्वियसली आपको ये सभी लर्न करने की बात होगी। बट देखिए क्यों चीज़ मैं आपको लर्न करने के लिए बता रहा हूँ, अगर नंबर ऑफ पोल चार है और जो फ्रीक्वेंसी है फिफ्टी, ये बहुत स्टैंडर्ड वैल्यूज है, तो आपने डायरेक्टली इस तरीके से फॉर्मूला में सब्स्टिट्यूट नहीं करना है, directly N S to one fifteen hundred consider कर लेना है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, ठीक है। तो अगर ये मान लो स्पीड हो जाती है फिफ्टीन हंड्रेड, तो यहाँ पे ये स्पीड कॉन्स्टेंट रहेगा, ठीक है। तो सिंपल सा आंसर था इसका ऑप्शन सी। अब हमने ये इस तरीके से क्वेश्चन को क्यों डिस्कस करेगा, क्योंकि हमारी ये शुरुआती सीरीज है, तो कुछ जो फंडामेंटल क्वेश्चन है हम लोग आपके साथ में डिस्कस करना चाहते हैं। काफी सारे स्टूडेंट जो है वो अभी रिसेंटली ज्वाइन हो चुके हैं, इसलिए मैं मेंशन करना चाहता हूँ कि सभी एस्पिरेंट्स को छोटे छोटे कॉन्सेप्ट क्लियर होना जरूरी होता है। क्लियर है? ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है गाइस। जिस तरीके से सीरीज एडवांस होगी, सीरीज में हम लोग डिटेल में क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब ये डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स से क्वेश्चन पूछा गया, अगेन देखिएगा, Which of the following logic gate provides the output as a zero when both inputs are same, either zero or one, ठीक है। इनमें से जो लॉजिक गेट्स मेंशन किए गए वो हमें आउटपुट जीरो कब प्रोवाइड करेगा, जब हमारे दोनों इनपुट जो है सेम रहेगी। तो सिंपल सा आंसर है गाइस, वो है हमारा एक्स और, ठीक है। Option B will be the correct answer in this case. X OR की अगर हम लोग बात करते हैं, ठीक है, तो एक्स और गेट ये होता है हमारे पास में और गेट गाइस, ठीक है। अगर यहाँ पे हमने एक लाइन ड्रॉ कर दी तो ये हो जाता है हमारा एक्स और, ठीक है। एंड लेट्स कंसिडर अगर हमने यहाँ पे बबल ड्रॉ कर दिया तो ये हो जाएगा हमारे पास में एक्स नॉर गेट। क्लियर है? तो एक्स और गेट की अगर हम लोग ट्रूथ टेबल की बात करते हैं तो लेट्स कंसिडर ये इनपुट है ए एंड बी और ये हमारा आउटपुट है वाई, ठीक है। दो इनपुट रहते हैं हमारे पास में A and B and output output रहता है हमारे पास वाई। कंडीशन क्या बनेगी? का, काफी सिंपल है, चार ही कंडीशन बनती है हमारे पास, zero zero, zero one, one zero and one one, these are the conditions, ठीक है। लेकिन अब देखिए यहाँ पे क्या बता रहा है, when both inputs are same, ठीक है, इधर जीरो और वन, ठीक है। अब देखिए इनमें से कौन सा जो लॉजिक गेट था वो हमें आउटपुट जीरो प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। अगर ये दोनों इनपुट सेम है, ठीक है, जैसे जीरो जीरो है तो हमें आउटपुट जीरो मिल रहा है और यहाँ पे वन वन है तो ये भी हमारा आउटपुट जीरो मिला। लेकिन अगर हमारा इधर वन या फिर जीरो है, ठीक है, लाइकवाइज कि अगर हम लोग बात करते हैं तो दोनों में से कोई भी एक गेट जो है इनपुट जो है हमारा वन है, अब अदर हमारा इन्वर्ट है उसका तो भी आके हमारा आउटपुट वन मिलेगा, ठीक है। तो सिंपल है, हमारा जो ट्रूथ टेबल जो है ये सेटिस्फाई करता है एक्स और गेट का, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर जो होता है। अब ये काफी सिंपल सा क्वेश्चन है क्योंकि हमने डायरेक्टली आंसर मार्क करके आपको बता दिया कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। एग्जामिनेशन में क्या होता है कि आपको सभी ट्रूथ टेबल पता होना जरूरी होता है सो that आप इन सारे कंडीशंस को सेटिस्फाई करके करेक्ट आंसर मार्क कर सको, ठीक है। ओके, अब देखिएगा ऐसा नहीं कि आपको ये क्वेश्चन आता नहीं है, बट ऑब्वियसली बात है काफी सिंपल सा क्वेश्चन हो चुका है, लेकिन एग्जामिनर जो है आपको जानबूझ के इस तरीके से क्वेश्चंस आपको ड्रॉप अप करता है सो that आप इन सारे जो ट्रूथ टेबल होते हैं हर एक ट्रूथ टेबल उसमें वेरीफाई करके आपका समय जो है आप व्यतीत कर सको, समय जो आपका उसमें आप एक्स्ट्रा पुट इन कर सको, ठीक है। इसके कारण क्या होता है कि आपका सिंपल से क्वेश्चन के लिए आप जो है मैक्सिमम टाइम जो है आप स्पेंड कर देते हो, ठीक है। तो ये सारी अवॉइड करनी होगी, इसके लिए आपको एक ही सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड कर देता हूँ, आपको ट्रूथ टेबल जो है अच्छे तरीके से पता होना जरूरी है। ओके, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। चलिए बढ़ते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is in a three phase induction motor if the air gap is increase then the dash, ठीक है। थ्री फेज इंडक्शन मशीन के अंदर अगर हमारे उसमें एयर गैप होती है, ठीक है, between the stator and rotor, right, तो वो अगर हमारी बढ़ जाती है तो उसके कारण क्या कॉन्सिक्वेंसेस हमें फेस करने को मिल सकते हैं। अब देखिए जो गैप रहती है स्टेटर और रोटर के बीच में, ओके, वो एक काफ़ी क्रिटिकल पार्ट रहता है और काफ़ी क्रूशियल पार्ट रहता है हमारे परफॉर्मेंस को एनालिसिस करने के लिए, या फिर जो परफॉर्मेंस डिसाइड होती है वो काफ़ी इंपैक्ट करती है हमारे एयर गैप से, ठीक है। जैसे उसका मैग्नेटाइजिंग करंट हो गया, पावर फैक्टर, ओवरलोड कैपेसिटी हो गया, कूलिंग है, ये सारी चीज़ें जो है एयर गैप के कारण अफेक्ट होती है। हालांकि देखने के लिए काफ़ी छोटी सी चीज़ होती है लेकिन काफ़ी क्रूशियल एंड इंपॉर्टेंट है। अब देखिए जो एयर गैप रहती है between the stator and rotor three phase induction motor का, वो अगर हमारी बढ़ जाती है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस मैं आपको बताता हूँ। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब होता है उसके जो परिणाम है वो, तो जो परमेबिलिटी रहेगी मैग्नेटिक सर्किट की रोटर टू स्टेटर वो हमारे डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है। लीकेज रिएक्टेंस हमारा बढ़ जाएगा, नो लोड करंट हमारा बढ़ जाएगा, मैग्नेटाइजिंग इंडक्टेंस जो है हमारा मोटर का वो हमारा कम हो जाएगा उस केस में, ठीक है। और जो मैग्नेटाइजिंग जो करंट है, ठीक है, वो हमारा इंक्रीज हो जाएगा। देखिए मैं मेंशन क्या कर रहा हूँ, जो परमेबिलिटी है हमारे मैग्नेटिक सर्किट की रोटर टू स्टेटर वो हमारी डिक्रीज हो जाएगी हो जाएगी उसके कारण जो हमारा मैग्नेटाइजिंग इंडक्टेंस जो है, ठीक है, मैग्नेटाइजिंग इंडक्टेंस की बात करो, मैग्नेटाइजिंग इंडक्टेंस जो है हमारा डिक्रीज हो जाएगा, जिसके कारण हमारा नो लोड करंट भी इंक्रीज हो जाता है और हमारा मैग्नेटाइजिंग करंट भी वो भी हमारा इंक्रीज हो जाता है। अगर हमारा मैग्नेटाइजिंग जो करंट है वो इंक्रीज हो जाता है तो उसके कारण हमारा पावर फैक्टर जो है सभी लोड्स के ऊपर वो हमारा पुअर होने लग जाता है, ठीक है। तो इसी का मतलब क्या है कि जो हमारा मैग्नेटिक फ्लक्स है एयर गैप में वो डिक्रीज का वो हमारा डिक्रीज हो जाएगा एंड जो हमारा लीकेज फ्लक्स है वो इंक्रीज हो जाएगा, जिसके कारण जो है हमारा हमारा मैक्सिमम अवेलेबल टॉर्क वो भी हमारा कम हो जाएगा और हमारा इसका जो करेक्ट आंसर निकल के आएगा वो रहेगा हमारा power factor will reduce. Simple है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। अब देखिए सारे जो कॉन्सिक्वेंसेस हमने समझाया ये किस लिए समझाया, जस्ट बिकॉज आप एनालिटिकल समझ सको, ठीक है, क्वेश्चंस को। क्योंकि क्या होता है रिसेंटली आईबीपीएस कुछ आपको बच्चों वाले क्वेश्चंस नहीं पूछते गए, ये बात ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जहां कहीं भी आपको ए अबव लेवल के एग्जामिनेशन आती है, ठीक है, अगर उस केस में आपने क्वेश्चन को समझ लिया, ठीक है, तो आप उसके बाद में आता है हमारे पास में कि उसमें क्या पूछना चाहता है, ठीक है, क्या कॉन्सिक्वेंसेस एंड इफेक्ट्स के ऊपर ये क्वेश्चन बनते हैं या फिर क्या रीजंस होते हैं। दो ही चीज़ें होती है, अब रीजन या फिर उसके परिणाम, ठीक है, एक तो उसका रीजन या फिर उसका कॉन्सिक्वेंसेस या फिर उसके आउटकम, ठीक है। उनमें क्या होता है आपको एक एनालिटिकल थिंक करने के लिए ये छोटा सा कॉन्सेप्ट आपको ड्रॉप कर देता है। इसीलिए मैं आपको बार बार कहता हूँ ये concept is the key for selection. अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो अब जाके आप कोई भी किस तरीके से भी कॉन्टेक्स्ट में आपको क्वेश्चन पूछ ले तो वो आपको कुछ चीज़ें जो है अच्छी तरीके से आसानी से आ सकती है, ठीक है, एग्जामिनेशन में। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। कोई भी रिक्वायरमेंट आती है तो मैं मेंशन कर देता हूँ। आगे आने वाले सेशन के अंदर कौन से कौन से क्वेश्चन चाहिए तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। क्लियर है? चलिए अभी बढ़ते हैं अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is which one of the following type of instruments can be used to determine the RMS value of an AC voltage of a high magnitude 10 kV of any wave shape? ठीक है, कोई भी वेव शेप के अगर हमें हाई मैग्नीट्यूड नियरली 10 kV के रेंज में हमारे पास जो वोल्टेजेस रहते हैं, एसी वोल्टेजेस रहते हैं, उसको मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट हम लोग इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, RMS value of AC voltage. अब ऐसा नहीं कि डायरेक्टली सर हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लायर लगा देंगे, ठीक है, शंट का इस्तेमाल करेंगे अगर high value high current measure करना होगा, तो ये चीज़ गलत हो जाती है। सिंपल आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि अगर आपको कॉन्टेक्स्ट एग्जामिनेशन में ऐसा पूछा कि high magnitude of the range of 10 kV AC voltage RMS value अगर मेजर करना होगा तो इन दैट केस हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्ट मीटर को यूज करते हैं।
so that we can measure the high voltages, ठीक है। और ये काफ़ी हाई एक्यूरेसी के साथ हमें रीडिंग्स प्रोवाइड करता है, ठीक है। और ये अराउंड हमारे पास में नियरली हंड्रेड किलोहर्ट्ज के रेंज में तक, ठीक है, हंड्रेड किलोहर्ट्ज के रेंज तक भी हमारे पास में जो वोल्टेजेस है without any serious, uh, disturbances in accuracy वो हम लोग मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्टमीटर है ये सूटेबल है up to 500 kilo volt of AC voltages, okay. Simple है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। अगर आपको एग्जामिनेशन में पूछा गया, अगर हाई मैग्नीट्यूड रेंज आपको पता होना जरूरी होगा इस, क्योंकि रेंज मेंशन करना जरूरी होता है, ठीक है। हाई वोल्टेजेस में अगर हम लोग हाई मैग्नीट्यूड की बात करते हैं, इवन if अगर हम लोग हाई वोल्टेज की बात करते हैं तो उसके डेफिनेशन काफी अलग अलग हो जाती है अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में। क्लियर है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा इस केस में। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is again very simple and fundamental question. In a common collector amplifier the voltage gain is dash, ठीक है। अब देखिए कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर में वोल्टेज गेन कितना रहता है हमें क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तीन तरीके के कॉम्बिनेशन रहते हैं, एक तो कॉमन बेस रहता है, ठीक है, कॉमन इमिटर रहता है ना, या फिर हमारा कॉमन कलेक्टर रहता है। These are the three important parameter और कॉन्फ़िगरेशन जहाँ पे हम लोग ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल करते हैं, राइट। वो अलग अलग पर्पजेस के लिए अलग अलग यूज होता है। लेट्स कंसिडर अगर हमारे पास में एज एम्प्लीफिकेशन के लिए यूज करना होगा तो then in that case we use a common emitter type of configuration, ठीक है। इस केस में भी हमारा पास करंट गेन की वैल्यूज रहती है और उसके जो फॉर्मूलेज होते हैं वो भी एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और वहां से आपको न्यूमेरिकल भी एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। क्लियर है। अब देखिए कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर में जो वोल्टेज गेन रहता है it is a less than one. ध्यान दीजिएगा ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। एक चीज मेंशन करना चाहता हूँ, जो हमारा कॉमन बेस की अगर बात करते हैं तो हमारा करंट गेन रहता है, ठीक है, it is denoted by the alpha, जो ग्रीक लेटर है हमारा alpha which is equal to I C by I B, ठीक है। अगर हमारे पास में कॉमन इमिटर की बात करते हैं तो हमारा बीटा रहता है करंट गेन, ठीक है, जो रेशियो रहता है हमारे पास collector current to the base current. And, uh, यहाँ पे जो हमारे पास में कॉमन कलेक्टर का जो कॉन्फ़िगरेशन रहता है इन that case ये हमारा गैमा है, ये जो सब वाई जैसा दिखता है it is a gamma, letter gamma, ठीक है, it is the ratio of I E upon I B, ठीक है, emitter current upon base current, या फिर हम लोग उसको लिख सकते हैं वन बाय बीटा, क्लियर है, which is equal to one by beta itself. तो ये भी आपको एग्जामिनेशन में न्यूमेरिकल के फॉर्म में या फिर कॉन्सेप्ट के फॉर्म में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is a magnetizing force of 100 ampere turns per meter will produce a flux density of a dash in an air, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको एक चीज पता होनी चाहिए, मैग्नेटाइजिंग फोर्स किससे हम लोग डिनोट करते हैं, ठीक है, और मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी कौन से लेटर से हम लोग डिनोट करते हैं, because those are the standard notation. Standard notation मतलब क्या कि हम लोग ऐसा नहीं कि मैग्नेटिक फ्लक्स इंटेंसिटी एक्स से डिनोट कर पाएंगे, वाई से डिनोट करेंगे, नहीं। Electrical Engineering में जिस तरीके ओम का एक सिंबल है वो रिप्रेजेंट करता है हमारा रेजिस्टेंस, ठीक है। एच होता है हमारा इंडक्टेंस का यूनिट हेनरी, ठीक है, आई होता है हमारा करंट, we होता है हमारा वोल्टेज। उसी तरीके से हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ या फिर magnetic field intensity it is defined by the letter H, ठीक है, एच से डिफाइन की जाती है, जिसको हम लोग कहते हैं मैग्नेटाइजिंग फोर्स, ठीक है। यह है amount of the magnetizing force. अगर हम लोग मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी, ठीक है, फ्लक्स डेंसिटी की बात करते हैं तो वो रहता है हमारे पास में बी, ठीक है। ये है हम amount of magnetic force induced in an given body due to the magnetising force H. इस मैग्नेटाइजिंग फोर्स द्वारा जो मैग्नेटिक फोर्स इंड्यूस होता है एक पर्टिकुलर बॉडी के अंदर, एक पर्टिकुलर हमारे पास में अगर हम लोग कहेंगे यूनिट के अंदर, तो वो रहता है हमारे पास में फिर magnetising, uh, flux, magnetic flux density, ठीक है, क्लियर है। ये मैग्नेटाइजिंग फोर्स जो है मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी क्रिएट करते हैं मैग्नेटाइजिंग फोर्स उस बॉडी के अंदर, ओके। और ये जो इसके बी और एच का रिलेशन रहता है ये सिंपल है guys, it is equals to B is equals to mu into H, ये आप ध्यान में रखिएगा, ये रिलेशन आपको पूछा जा सकता है, which is magnetic flux density is equals to mu into H, ठीक है। H is what, magnetic field strength, जरूर आपको ध्यान में रखिएगा। अब म्यू क्या रहता है, ठीक है, ये है हमारे पास में परमेबिलिटी ऑफ द मटेरियल, ठीक है, म्यू इज इक्वल्स टू, ठीक है, ये म्यू है, यू जैसा जो दिखता है ग्रीक लेटर में हम लोग कहते हैं। ये देखिए मैं आपको काफी सिंपल सिंपल चीजें बता रहा हूँ, ऑल्दो जो स्टूडेंट्स रेगुलर है हमारे साथ में उनको लग रहा होगा कि काफी फंडामेंटल है, but I am telling this, जो फ्रेशर्स है 2024, 2023 के पास आउट, अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं तो मैं उनके लिए मेंशन करना चाहता हूँ, ठीक है। म्यू इज इक्वल्स टू, ठीक है, mu zero into mu R, ठीक है। अब देखिए म्यू जीरो क्या है, ये हमारे पास में एब्सोल्यूट परमेबिलिटी है, ठीक है, इसका वैल्यू कितना रहता है, 4 pi into ten raised to power minus seven henry per metre, ये होता है हमारे पास में absolute permeability. And mu R जो होता है ये हमारी होती है रिलेटिव परमेबिलिटी। अब देखिए यहाँ पे जो है मैग्नेटाइजिंग फोर्स है हमारे पास में बताया गया है, will produce a flux density of a dash in an air, ठीक है, ये काफी छोटा सा टर्म बताया गया है। That means in that case हमारा जो रिलेटिव परमेबिलिटी रहेगा वो रहेगा 1, क्योंकि हमारे पास में जो म्यू आर है वो हमारे पास में 1 हम लोग इसलिए कंसिडर करें क्योंकि हमारे पास में एयर यहाँ पे एज ए मीडियम बताया गया, ओके। तो अगर हमारे पास में जो वैल्यू पूछी गई है, ठीक है, फ्लक्स डेंसिटी बी, बी का वैल्यू अगर हमें निकालना होगा तो B will be equals to what, mu into H. Mu में हम लोग क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे, mu, mu zero into mu R, तो हम लोग क्या करेंगे 4 pi into ten power minus seven into one into H का क्या वैल्यू है, 800, ओके, 800। इसका जो इक्विवेलेंट हमारे पास वैल्यू निकल के आता है गाइस वो रहता है हमारे पास 1 milli weber per metre square, okay. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाता है, ठीक है। अब मुझे बताओ मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी का यूनिट क्या होता है, वेबर पर मीटर स्क्वायर, या फिर इसको हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है, ये भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। क्लियर है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is the function of steel wire in ACSR conductor. What is ACSR conductor, ठीक है। अब देखिए हम लोग एक hollow conductor, solid conductor, standard conductor, इस तरीके से अलग-अलग कंडक्टर्स का इस्तेमाल करते हैं। व्हेन वी कंपेयर, या फिर जब हम लोग हाई वोल्टेज एसी ट्रांसमिशन की बात करते हैं तो उस केस में हमारे पास में जो पैरामीटर, अ, प्रेफरेबल रहता रहता है एसी, ठीक है। एसी वोल्टेज पे जनरली ट्रांसमिट होता है, where we can use HVDC as well, ठीक है, हाई वोल्टेज डीसी ट्रांसमिशन में हम लोग यूज करते हैं। लेकिन अगर हम लोग जनरलाइज स्टेटमेंट की बात करते हैं, जनरल जो एसी ट्रांसमिशन होता है तो उस केस में हम लोग aluminium conductor, steel reinforce conductor का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जहाँ पे जो स्टील का रीइंफोर्सिंग किया जाता है, जो, अ, सेंट्रल कोर रहता है वो हमारा स्टील का रहता है, अबव जो हमारे पास कंडक्टर्स रहते हैं वहाँ पे, ठीक है, those are of a aluminium, ठीक है, एल्यूमिनियम कंडक्टर्स, ठीक है, और यहाँ पे रहता है बीच में steel which is a steel reinforce, ठीक है। ये रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करने के लिए यूज किया जाता है, which is उसी का मतलब क्या होता है, वो एडिशनल मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर है? ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। वेयर एज जो हमारे पास में आउटर कंडक्टर्स रहते हैं ये एल्यूमिनियम के बने रहते हैं, ये काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टीज पजेस करते हैं इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की, इसलिए वी कैन यूज एल्यूमिनियम, ठीक है। काफ़ी इनका इनफैक्ट चीप भी रहते हैं, ठीक है। ये एल्यूमिनियम, ये हमारा सिलिकॉन होता है। सिंपल है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Again very very popular question asked by the IBPS. Question is the damping torque in an moving coil instrument is caused by. अब देखिए मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट में जो डैम्पिंग टॉर्क रहता है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है? It is produced by the eddy current. Option A इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। अब देखिए अगर हम लोग एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग की बात करते हैं तो मूविंग आयरन, ठीक है, या फिर अगर हमारे उसमें इलेक्ट्रोडायनामोमीटर इंस्ट्रूमेंट में इसका इस्तेमाल किया जाता है। फ्लूइड फ्रिक्शन की बात करते हैं, ठीक है, तो ये कौन से इंस्ट्रूमेंट में यूज किया जाता है? इलेक्ट्रोस्टैटिक, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्टमीटर जो है, ठीक है, या फिर इंडक्शन टाइप इंस्ट्रूमेंट में इसका इस्तेमाल किया जाता है। एडी करंट डैम्पिंग की अगर हम लोग बात करते हैं तो PMMC permanent magnet moving coil, ठीक है, ये मूविंग कॉइल में यूज होता है एंड वो हमारा इंडक्शन टाइप में भी ये यूज होता है। और अगर हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग की यूज कर बात करें तो फ्लक्स मीटर में इसका इस्तेमाल होता है। क्लियर है? ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। सिंपल सा क्वेश्चन था। बढ़ते भी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is the generation of a hydroelectric power plant does not depend upon, ठीक है, not a power plant, the generation of hydroelectric power does not depend upon. जितने भी हम लोग हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर डेवलप करते हैं वो उनको इनमें से कौन से फैक्टर पे डिपेंड नहीं करती है, ये क्वेश्चन है पूछा गया। देखिए काफी सिंपल है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option D which is the efficiency of the evaporator, ठीक है। अब देखिए इसका जो अगर हम लोग बात करते हैं जो amount of electrical energy generate की जाती है हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट द्वारा, वो कौन सी फॉर्मूले से डिफाइंड होती है? E is equal to K into gamma into Q into H into eta, ठीक है, जहां पे हमारा के कांस्टेंट है। अगर हम लोग बात करते हैं जो स्पेसिफिक, अब देखिए जो इलेक्ट्रिकल पावर जनरेट होता है, ठीक है, प्लांट का वो प्रोपोर्शनल रहता है हमारे पास में अवेलेबल वाटर हेड जो हमारा एच रहता है, ठीक है, जनरेशन एफिशिएंसी कितनी है, ठीक है, फ्लो रेट कितना है वाटर का, क्यू मतलब रिएक्टिव पावर नहीं, यहाँ पे वाटर फ्लो रेट रहेगा, ठीक है, it is a water flow rate, right. And ये जो गैमा है आपको आर जैसा दिखाई दे रहा है, it is written as something like this, ठीक है, ये होता है हमारे पास में specific weight of the water, ठीक है, इसके ऊपर भी डिपेंड करता है। बट वेयर एज यहाँ पे जो ऑप्शन में हमारे पास बताया गया एफिशिएंसी ऑफ द इवेपोरेटर, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। That means the generation of hydroelectric power plant, sorry I take my words back, generation of hydroelectric power does not depends upon the efficiency of the evaporator. Option D इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। सिंपल से टॉपिक्स आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Let's move on to the next question, again very very important question and economics of power generation, ठीक है, एक टॉपिक ऐसा है जहां से दो क्वेश्चन डेफिनेटली पूछे जाएंगे, आज नहीं या आप आज सेशन में देखिएगा गाइस, और आप जब भी आपका एग्जामिनेशन होगा उस दिन भी आप इसको मार्क करके आएगा और आप इसी वीडियो पे आप कमेंट करोगे कि यस डेफिनेटली सर वहां से दो क्वेश्चन पूछे गए थे, तो जरूर उसका सेशन जाके देखिएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे हमने अपलोड करके रखा है, लास्ट टाइम भी हमने आपको रिकमेंड किया था, ठीक है। अब देखिए question is A generation station has an average demand and a maximum demand of 48,000 kilowatt and 96,000 kilowatt respectively. अब देखिए रिस्पेक्टिवली की जब भी बात आती है तो यहाँ पे हम लोग कहते हैं जनरेशन स्टेशन में जो एवरेज डिमांड है, ठीक है, हम लोग लिख लेते हैं एवरेज डिमांड, ठीक है, वो है हमारे पास में 48,000 kilowatt and let's change the colour, let's to the bright blue colour, right. अब हमारे पास में है maximum demand which is equals to 96,000 kilowatt, right. Plant capacity factor PCF हमारे पास बताया गया 0.48 और हमें पूछा गया इंस्टॉल्ड कैपेसिटी कितना रहेगा। अब इसको सॉल्व करने के लिए सिंपल सी बात है, सिर्फ आपको फॉर्मूलाज पता होना जरूरी होता है, ठीक है। प्लांट कैपेसिटी फैक्टर हो गया, डिमांड फैक्टर हो गया, प्लांट यूज फैक्टर हो गया, ठीक है, किस तरीके से रिजर्व कैपेसिटी फाइंड आउट करते हैं, those are the crucial terms which you needed for the solution of this question, ठीक है, दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन। तो अभी हम लोग इसको सॉल्यूशन करने के लिए हमारे पास में एक फॉर्मूला पता होना चाहिए कि प्लांट कैपेसिटी क्या है, ठीक है, या फिर अगर हम लोग प्लांट कैपेसिटी फैक्टर की बात करते हैं, ठीक है, तो वो क्या होता है, annual energy produce divided by the maximum energy that could have been produce, that means maximum demand कितना है, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं, I will change the colour once again, let's take the purple colour, right. Plant capacity factor is what, ठीक है, it is the actual energy produce divided by maximum energy that could have been produced. Clear है। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास में प्लांट कैपेसिटी फैक्टर बताया गया, प्लांट कैपेसिटी फैक्टर बताया गया and we have to find out the install capacity, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कैच होता है गाइस, जितना एवरेज एक्चुअल एनर्जी प्रोड्यूस्ड है, ठीक है, अगर हम लोग इसको और इक्वेट करेंगे तो ये हम लोग डिफाइन कर पाएंगे कि ये हमारा एवरेज डिमांड है, ठीक है, एवरेज डिमांड है इनटू टाइम, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम में कितना हमने प्रोड्यूस किया, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय जो प्लांट कैपेसिटी रहेगा, ठीक है, plant capacity into T, right. और उसी को हम बात करते हैं जो टी और टी कैंसिल हो जाती है तो हमारे पास में सिंपल एक डेफिनेशन निकलता है जो हमारा रहेगा average demand upon the plant capacity. इसी फॉर्मूले में हम लोग वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे। अब हमारे पास में जो प्लांट कैपेसिटी फैक्टर है 0.48 और हमारे पास में क्या निकालने के लिए बताया गया, प्लांट कैपेसिटी, क्लियर है। तो अगर हम लोग बात करते हैं हमारे पास में एवरेज डिमांड कितना है, 48,000 है, okay, divide by plant capacity, as simple as that. Plant capacity क्या है, 0.48 यहाँ पे डिनोमिनेटर में आ जाएगा, तो हमारे पास में डायरेक्टली वन से इसका डिवीजन होता है और हमारे पास जो हम लोग इक्विवेलेंट जीरो हम लोग पुट कर देंगे, ठीक है। तो इसका वैल्यू निकल के आता है गाइस 1 लाख किलोवाट, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाए, ठीक है। ये थाउजेंड्स हो गया, यहाँ पे 1 लाख, ठीक है, ये 10,000 और 1 lakh, option D will be the correct answer in this case. अब देखिए क्वेश्चन समझाने के लिए मैं आपको काफी सिंपल वे में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बट इसके लिए प्री रिक्विजिट क्या है, आपको क्या पता होना चाहिए, हमारे पास में इकोनॉमिक्स ऑफ पावर जनरेशन के कंप्लीट फॉर्मूला जो हमने एक सेशन यूट्यूब पे ऑलरेडी प्रोवाइड करके रखा है गाइस, एंड 100% 2 से 3 क्वेश्चन मिनिमम पूछे जाते हैं उसमें से, ठीक है, तो जरूर उसको वॉच करके देखिएगा।
So let's move on to the next question. एक क्वेश्चन लेने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ गाइस, अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो आपके diploma engineer training, graduate engineer training या फिर mahatransco ए कोर्स के लिए, तो आप हमारे Capituts और Electrical Engineering MCQs के एप्लीकेशन को अभी से डाउनलोड करके इन कोर्सेज को एनरोल कर सकते हो, क्योंकि ये काफ़ी प्रूवन और ट्रस्टेड रह चुके हैं आपके एग्जामिनेशंस के लिए, ठीक है। जितने भी अभी रिसेंट एग्जामिनेशन हुई है, काफ़ी सारा जो आपको इसमें से कंटेंट देखने को मिला है, क्लियर है। अब देखिए, अगर आपने ये महाडिस्कॉम का डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग या फिर Graduate Engineer Trainee course को ज्वाइन करना है तो उसके लिए कूपन कोड है डिस्कॉम 75। इस कूपन कोड को अप्लाई करके इस थ्योरी प्लस एमसीक्यू कोर्स को एनरोल कर सकते हो। ऐसा नहीं कि आपके पास कम समय बचा है तो आप इसका कवर अप कर पाओगे क्या नहीं, डेफिनेटली काफ़ी सारा बूस्ट आपको मिलेगा आपके सिलेक्शन के लिए। उसी तरीके से अगर आपने नॉन टेक्निकल अभी प्रिपेयर नहीं किया होगा तो आप अभी से रीजनिंग, क्वांट्स और मराठी के जो सेशंस है, ठीक है, ये सारे सेशंस आपकी वॉच करके आपका काफ़ी थरो प्रिपरेशन आप कर सकते हो इन 50 plus our non technical express marathon course है, ठीक है। इसका भी कूपन कोड है आपके पास डिस्कॉम 50, इसको अप्लाई करके आप इसको एनरोल कर सकते हो गाइस। काफ़ी एक्सटेंडेड वैलिडिटी के लिए हमने प्रोवाइड करके रखा है, including your unlimited watch times, ठीक है। तो आप कितने भी बार इसको देख सकते हो, ठीक है। एंड अगर आप चाहते हो कि mahatransco का अभी तक का हमारा सबसे बेस्ट कोर्स को एनरोल करो, ठीक है, तो आप हमारे इस असिस्टेंट इंजीनियर 2024 के थ्योरी प्लस एमसी के कोर्स को एनरोल कर सकते हो। अभी तक जितना भी हमने क्वालिटी कंटेंट दिया है वो इसी कोर्स के अंदर है, ठीक है। वो आपके डिस्कॉम के लिए भी काम आ जाएगा। You can take any course as well, ठीक है। अगर आपने डिप्लोमा का कोर्स एनरोल कर लिया तो भी आपके ट्रांसको के लिए काम में आ जाएगा, बट रिकमेंडेशन यही रहेगा कि आप इस mahatransco के कोर्स को एनरोल करिए, क्योंकि इसके अंदर थोड़े से प्रैक्टिस क्वेश्चन हमने और एडिशनल डाल के रखे, ठीक है। वो भी अगर आपको चाहते हो तो उसके अंदर भी हम लोग एडअप करा देंगे, ठीक है। इसका कूपन कोड काफी जल्दी वैनिश हो जाएगा इस महा फिफ्टी, ठीक है। इस मंथ तक ये वैलिड है ऑलमोस्ट, ठीक है। तो आप इसको जरूर जरूर एनरोल करके रखिएगा, फिर इसके बाद में कोई भी हम लोग कूपन एक्सटेंशन की क्वेरी एंटरटेन नहीं करने वाले, ठीक है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करता हूँ जब आपके पास मौका रहता है जब भी उसका ऑफर्स का लाभ उठाया करें, ठीक है। Electrical Engineering MCQs के एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। Capituts के एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप नॉन टेक्निकल के कोर्सेज को भी आप एनरोल कर सकते हो। कोई भी क्वेरी आते है तो यहाँ पे जो नीचे नंबर बताया गया व्हाट्सएप, इस नंबर पे आप क्वेरी आप हमसे पूछ सकते हो गाइस, ठीक है। कंटिन्यू करते हुए हमारे क्वेश्चंस को देखते हुए हमारा next question, question is A galvanometer full scale current of a 10 milliampere has a resistance of 1000 ohms. The multiplying power, the ratio of measured current to the galvanat, uh, galvanometer current of a 100 ohm shunt with is with this galvanometer is dash. ठीक है, हमें क्या पूछा गया, मल्टीप्लाइंग पावर यहाँ पे पूछा गया है, ओके, मल्टीप्लाइंग फैक्टर पूछा गया। अब देखिए यहाँ पे चीजें क्या क्या बताई गई है हमारे पास में। तो galvanometer has a full scale deflection, full scale current हमारे पास बताया जिसका रेजिस्टेंस भी हमारे पास मेंशन है, मल्टीप्लाइंग पावर, ठीक है, ऑफ अ 100 ओम शंट। अब देखिए यहाँ पे हमें जनरली शंट की वैल्यू पूछी जाती है, बट यहाँ पे शंट वैल्यू बताई गई है, ठीक है, but what they are asking is a multiplying factor. अगर हम लोग बात करते गए, ठीक है, शंट की, ठीक है, वो हमारा क्या रहता है, R S H is equals to R M divide by M minus one, ये फॉर्मूला होता है। थोड़ा सा रिवर्स क्वेश्चन है गाइस, ठीक है, और इंटरेस्टिंग भी इनफैक्ट, ठीक है। जहां पे हमारा आर एम का वैल्यू क्या रहेगा, R M will be equals to V M by I M, okay. और यहाँ पे जो एम का वैल्यू रहता है, M which is the multiplying factor, ये रहता है हमारा रिक्वायर्ड फुल स्केल डिफ्लेक्शन, Required full scale deflection divide by initial full scale deflection, या फिर स्टार्टिंग का जो रहेगा initial full scale deflection. Clear है। अब देखिए यहाँ पे जो आर एस एच है ये क्या रहेगा हमारे पास में, सीरीज रेजिस्टेंस रहेगा, ठीक है। आर एम क्या रहेगा, ये मीटर रेजिस्टेंस है हमारा। वी एम क्या रहेगा, ये रहेगा हमारे पास में potential difference across the meter, और I am जो रहेगा हमारा ये मीटर करंट रहेगा, ठीक है। सारे वैल्यूज हमारे पास सब्स्टिट्यूट है, या फिर मैं आपको उसको ऑलरेडी मेंशन करके रख देता हूँ सो that students को जो है, जो न्यू न्यू कमर स्टूडेंट्स है उनको तकलीफ ना हो। I am is what, ठीक है, I am is ten milli ampere, right. R S H क्या है, R S H is what, which is hundred ohms, right. R M का वैल्यू क्या है, आर एम इज हमारे पास है वन थाउजेंड ओम्स, ओके। तो हमें एम का वैल्यू निकालने के लिए इन फॉर्मूलाज में सारे वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते गाइस, ओके। अब देखिएगा आर एस एच का वैल्यू हमारे पास है hundred which is equal to R M का वैल्यू ऑलरेडी बताया गया which is a one thousand ohms, one thousand divide by M minus one. काफ़ी सिंपल थी, सिंपल सा फॉर्मूला था इसका, एम माइनस वन, ओके। यहाँ पे ये दो जीरो दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। M minus one which equals to ten, so obviously बात है एम का वैल्यू जो आएगा इलेवन आएगा। सिंपल है, option B will be the correct answer in this case, ठीक है। इस तरीके से भी आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब आपको extension of range of voltmeter and ammeter ये आपको पता होना चाहिए, उसके फॉर्मूलाज भी और उसका एक कैलकुलेशन डेफिनेटली पूछा जाता है, ओके। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is again very simple question, shunt reactor are needed, ठीक है। Shunt reactor, series capacitor, shunt capacitor, ठीक है, एंड सीरीज रिएक्टर, ये सारे चारों के चारों आपको पता होने चाहिए। पावर फैक्टर कॉम्पेंसेशन या फिर पावर फैक्टर करेक्शन या फिर हमारे पास में वोल्टेज प्रोफाइल को बूस्ट अप करने के लिए कौन से कौन से फैक्ट्स कंट्रोलर, ठीक है, फ्लेक्सिबल एसी ट्रांसमिशन के जो हमारे पास में डिवाइसेस रहते हैं कौन से कौन से यूज किए जाते हैं, वहां से यही से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो शंट रिएक्टर का काम क्या होता है, ये क्या करता है कि जो रिसीविंग एंड वोल्टेज है लाइट लोड पे, ठीक है, उसको कम करने के लिए मदद करता है। The shunt reactors are needed to bring down the receiving end voltage at a light loads. Option B will be the correct answer in this case. ये क्यों हम लोग लगाते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। Next question is one K V A two thirty volt fifty hertz single phase transformer has a eddy current loss of thirty watt. The eddy current loss when the transformer is excited by the DC source of the same voltage will be dash, ठीक है। जो स्टूडेंट्स अच्छी तरीके से पढ़ रहे होंगे with in a second, ten seconds के अंदर ही इसको अच्छी तरीके से करेक्ट आंसर मार्क कर देंगे, ठीक है, जो कि हो जाएगा हमारा जीरो वाट। किस तरीके से आया सर, अब देखिए जो हमारा एडी करंट लॉस होता है P it is equal to K E multiplied B M square into F square, ठीक है। अब मुझे बताइएगा, ठीक है, डीसी सोर्स की बात की जा रही है, ठीक है, डीसी का फ्रीक्वेंसी कितना रहेगा, बट ऑब्वियसली जीरो, ठीक है। तो हमारे पास में जो है एडी करंट लॉस जो है, ठीक है, वो हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है square of the supply frequency, ठीक है। अगर हमने डीसी सप्लाई यूज किया तो बट ऑब्वियसली जो हमारा एडी करंट लॉस है वो भी हमारा जीरो हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर रहता है।
बहुत बार स्टूडेंट जो है यहाँ पे फिफ्टी हर्ट्ज सब्सटीट्यूट करके फ्लक्स डेंसिटी पे अगर आपको दी रही, ठीक है, तो भी उसमें सब्सटीट्यूट करके वैल्यूज निकाल के करेक्ट आंसर मार्कअप कर देते, बट एग्जामिनेशन के बाद उनको पता चलता है कि ये छोटे छोटे मिस्टेक्स आप कर लेते हो, ठीक है। अब आपको ये काफ़ी अच्छी तरीके से क्लियर स्क्रीन है, आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। बहुत बार एग्जामिनेशन में जाते हो तब उसमें स्क्रॉल करना पड़ता है, तो आप इसमें छोटे छोटे टर्मिनोलॉजीज मिस कर देते हो, तो ये बिल्कुल भी नहीं करना है। क्लियर है? कंटिन्यू करते हुए हमारे सेशन को और देखते हुए हमारा next question. Question is the economizer of a steam turbine, steam turbine system is located in the dash, ठीक है। तो इकोनॉमाइजर क्या है गाइस, ठीक है, ये एक हमारा जो है फीड वाटर हीटर हम लोग इसको कहते हैं, ठीक है। जो वेस्ट हीट रहती है फ्लू गैसेस की, ठीक है, फ्लू गैसेस जो हमारे पास में बॉयलर से जो एक्सट्रैक्ट होती है, जो फ्लू गैसेस रहती है, ठीक है, जो हम लोग इसको एटमॉस्फेयर में भेजते हैं, उसके अंदर कुछ हीट कंटेंट रहता है, तो वो इस हीट कंटेंट को हम लोग यूटिलाइज करते हैं to preheat the to preheat the air, ठीक है, जो हम लोग बॉयलर को फीड करते हैं या फिर हम लोग जो पानी फीड करते हैं, जो वाटर फीड करते हैं हमारे पास में बॉयलर के अंदर, उसको भी हीटअप करने के लिए यूज़ करते हैं, सो that हम लोग मैक्सिमम जो हीट कंटेंट है जो हमारी वेस्ट हो रही है उसको रीयूटिलाइज कर सकते हैं। तो economizer is also known as a feed water heater, ठीक है। ये जो स्टीम टर्बाइन सिस्टम है कहाँ लोकेटेड रहता है, ऐसे आपको गूगली क्वेश्चन बन सकता है। तो ये कहाँ पर रहता है, फीडिंग वाटर सर्किट में। सिंपल सा आंसर था इसका, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर रहता है। इसके लिए आपको जो है थर्मल पावर स्टेशन जो है अच्छे तरीके से पढ़ के जाना होगा, ठीक है। और मैंने मेंशन भी किया था, इनफैक्ट देखिएगा इस बात से आपको मेंशन कर देता हूँ। देखिए special three D power plant session, तो जितने भी स्टूडेंट्स को पावर प्लांट को समझने के लिए दिक्कत जा रही है तो उनको मैं मेंशन करना चाहता हूँ, हमने काफ़ी अच्छे तरीके से थ्री डी मॉडल्स के माध्यम से हमने आपको पावर प्लांट्स को अच्छे तरीके से पढ़ा है, तो उनको समझने के लिए काफ़ी आपको आसानी होगी गाइस। तो डेफिनेटली उसको एनरोल कीजिएगा और आपको काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर अप हो जाएगी और इन सारे क्वेश्चंस को आप आसानी से मार्कअप कर पाओगे, ठीक है। कंटिन्यू करते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question again is very simple question. The bridge most suited for the measurement of a four terminal resistance in the range of 0.001 ohm to the 0.1 ohm. अब आपको रेंज भी पता होना चाहिए रेजिस्टेंस की, ठीक है, small medium and large resistance में, ठीक है, कौन से कौन से रेजिस्टेंस की वैल्यूज रेंज कर दिया, ठीक है। अगर हमारे पास 0.001 टू 0.1 ओम, ये हमारा कौन सा रेजिस्टेंस हो गया, ये स्मॉल रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है, लो रेजिस्टेंस हम लोग इसको कहते हैं। इसको मेजर करने के लिए हम लोग केल्विन्स डबल ब्रिज का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर रहता है। अगर हम लोग शेयरिंग ब्रिज की बात करें, ठीक है, तो ये कैपेसिटेंस को मेजरमेंट के लिए यूज होता है। मैक्सवेल की बात करें तो हमारा इंडक्टेंस के लिए यूज होता है। विन ब्रिज जो है, ठीक है, ये हमारा फ्रीक्वेंसी मेजरमेंट के लिए यूज होता है। तो ये सभी ब्रिजेस को आपको पता होना जरूरी है। Option B will be the correct answer in this case. So देखते हैं हमारा next question. The question is for the circuit shown in the figure, the reading of the sensitivity and the full scale reading of the voltmeter and internal resistance of the ammeter. Voltmeter का जो सेंसिटिविटी है which is 200 ohms per volt, यहाँ पे फुल स्केल डिफ्लेक्शन है 10 वोल्ट, ठीक है, एंड एमीटर का इंटरनल रेजिस्टेंस है वो हमारा 200 ohms। अब देखिए इससे हमें क्या है जो इंटरनल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना पड़ेगा इस वोल्टमीटर का एंड द एमीटर का, सो that हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करके सॉल्व कर सके और जो रीडिंग है वोल्टमीटर की और एमीटर की हम लोग एक्वायर कर सके, ठीक है। अब देखिएगा हमारे पास में सेंसिटिविटी है, ठीक है, उससे हम लोग इंटरनल रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, ठीक है। इंटरनल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, internal resistance of voltmeter It will be equals to 200 ohm पर वोल्ट है, ठीक है। इसको अगर इसको हमने 10 से मल्टीप्लाई किया फुल स्केल डिफ्लेक्शन से इंटू 10, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, 2000 ओम्स, ओके। और यहाँ पे इंटरनल रेजिस्टेंस जो है, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास बताया गया, ये जो वैल्यूज बताई गई ये हमारे पास 200 ओम्स ऑलरेडी बताया गया है एमीटर का। तो let's put this as a additional internal resistance यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। ये हो गया हमारे पास में 200 ओम्स का, ठीक है। एंड इसके पैरेलल में हमारा एक रेजिस्टेंस लग जाएगा जो रहेगा हमारे पास में 2000 ओम्स का। ये हमारे पास वैल्यू आ गया इस तरीके से। अब देखिए हम लोग काफ़ी आसानी से निकाल सकते हैं। किस तरीके से निकालेंगे गाइस, सिंपल है, हम लोग वोल्टेज डिवाइड डिवीजन रूल लगाएंगे, ठीक है। इस केस में तो जो हमारे पास में वोल्ट मीटर की रीडिंग रहेगी, वोल्ट मीटर की रीडिंग कितनी रहेगी, टोटल वोल्टेज कितना है, 20 वोल्ट है, ठीक है, ट्वेंटी, ट्वेंटी वोल्ट है, ठीक है। किसके अक्रॉस में निकाले, पूरे कॉम्बिनेशन के अक्रॉस में निकालनी है हमें, ठीक है। ये इसके अक्रॉस में, ठीक है, ये जो वोल्ट मीटर है मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ, इसके अक्रॉस में निकालनी है। अब देखिए यहाँ पे दो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है हमारे पास में 2000 ओम्स के जो पैरेलल में, तो इसका सिंगल एक रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास 1000 ओम्स का, ठीक है, 1000 ओम्स का। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, into 1000 ohms divided by total resistance रहेगा हमारे पास 2000 प्लस, ठीक है, 1000, ये इस कंप्लीट कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस रहेगा वो हमारा रहेगा यहाँ पे, एंड प्लस हमारा 200 ओम, इसको भी हम लोग यहाँ पे कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो वैल्यू निकल के आता है 6.25 वोल्ट, ये एक हमारा निकल के आ जाएगा वोल्ट मीटर की reading. Again we have a two option, 6.25 और 6.25 वोल्ट। हाँ भी हमें करंट का वैल्यूज निकालना ही पड़ेगा, ठीक है। एमीटर का भी हम लोग रीडिंग निकाल पाएंगे, सिंपल है गाइस, ठीक है, इसको आप आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है, इसमें कोई भी और रॉकेट साइंस नहीं है। I will be equals to what, voltage कितना है 20 डिवाइडेड बाय, ठीक है, सारे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस को हम लोग ये करेंगे, डिवाइड करेंगे 2000, ठीक है, ये हो गया 2000 प्लस इन दोनों का कॉम्बिनेशन विच इज 1000 ओम्स, ठीक है, 1000 ओम्स प्लस हमारे पास में 200, ये इसका 200, right, it will be equals to 6.25 milli ampere. Again simple सा क्वेश्चन था, ओके, क्लियर है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। इस तरीके से भी आपको फंडामेंटल क्वेश्चन बन सकते हैं, ये सभी आपके डिपेंड करते हैं आपके फंडामेंटल एनालिसिस के ऊपर, क्लियर है। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, what will be the resultant of resultant capacitance of the given combination. अगर हमारे पास में जो चार कैपेसिटेंस है 1 2 3 4, इसका अगर हमें एक सिंगल इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस अगर निकालना होगा तो व्हाट वी विल डू, ठीक है, देखिएगा, ओके, इस केस में अगर हमारे पास सिंगल कैपेसिटेंस निकालना होगा तो क्योंकि ये पैरेलल में है तो हम लोग इनका डायरेक्टली एडिशन करेंगे। 1 plus 2 3 plus 3 will be equals to 6 plus 4 10 milli farad. Option C इसका करेक्ट आंसर रहता है। यही ऑन द कॉन्ट्ररी अगर आपके कैपेसिटेंस जो है, ठीक है, सीरीज में रहते थे तो हम लोग इसका इक्विवेलेंट निकालते थे, ठीक है, ये बात जरूर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे वाइस वर्सा रूल अप्लाई होता है जैसे हम लोग रेजिस्टेंस को अप्लाई करते हैं, ठीक है, रेजिस्टेंस सीरीज में एडअप होते हैं और पैरेलल में जो है उसका इक्विवेलेंट निकलता है, उसी के वाइस वर्सा यहाँ पे अप्लाई होता है। Again there will be a new question, यहाँ से आपको डेफिनेट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस तरीके से। Question is what will be the value of average power in watts If a sinusoidal voltage applied across a series RC circuit is at 20 sin of omega t volts and the current flowing through the circuit is 10 sin of omega t plus sixty amperes, ठीक है। सिंपल सा इसका आंसर निकालेंगे बच्चे। अभी हमें एवरेज पावर निकालना है, power is what, voltage into current, ठीक है। वोल्टेज कितना है हमारे पास में 20, तो आप निकालोगे 20 इंटू 10 विच इज 200, ठीक है, विच इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। सबसे पहला ही ऑप्शन आपको 200 वाट का बताया, इस तरीके से गलतियां करके मत आना गाइस, ठीक है। ये एक सीरीज आरसी सर्किट की बात की जा रही है, ठीक है, और यहाँ पे साइनोसाइडल वोल्टेज हमारे पास में अप्लाई किया, अप्लाई किया गया, ओके। अब देखिए गाइस, इस केस में मैं आपको मैं बताना चाहता हूँ, V का वैल्यू हमारे पास में बताया गया 20 साइन ऑफ, ठीक है, ओमेगा टी, ठीक है, वोल्ट्स, ठीक है। V is equal to 20 sine of omega t, ये ओमेगा डब्ल्यू नहीं है, ओमेगा हम लोग इसको कहते हैं टू पाई एफ। ये क्या रहता है गाइस, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ठीक है। एंगुलर फ्रीक्वेंसी का यूनिट क्या है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, ठीक है। और अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहा है गाइस, जरूर इस सेशन को लाइक करिएगा, ठीक है। करंट इज व्हाट, ठीक है, करंट का भी इंस्टेंटेनियस करंट का इक्वेशन होता है 20, यहाँ पे हमारे पास बताया गया 20 साइन ऑफ, ठीक है, ओमेगा टी प्लस सिक्सटी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इन दोनों के बीच का जो फेजर है, एंगुलर डिफरेंस है, ठीक है, फाई का वैल्यू जो है, ठीक है, वो हमारे पास में प्लस सिक्सटी डिग्री का रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी फेजर डिफरेंस नहीं, यहाँ पे सिक्सटी डिग्री का डिफरेंस है, ठीक है। तो हमारा पी एवरेज क्या रहेगा, ठीक है, P average will be equals to V R M S multiplied by I R M S multiplied by cos of phi, ये हमारा यहाँ पे फॉर्मूला रहेगा, क्लियर है। बट इन दिस केस क्या हमारे पास में ये जो 20 और सॉरी यहाँ पे 20 और जो करंट का वैल्यू है 10, ये जो करंट का वैल्यू वोल्टेज का वैल्यू है 20 और 10, क्या है हमारे पास में आरएमएस वैल्यूज गिवन है, नहीं, ठीक है। ये वैल्यूज होते हैं guys V M and I M, ठीक है, ये maximum value of current currents रहते हैं, करंट एंड वोल्टेजेस रहते हैं रिस्पेक्टिवली, ठीक है। अगर हम लोग इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ इक्वेशन की बात करें तो I is equal to I M sine of omega t, तो जो आई का यहाँ पे जो सबसे पहली वैल्यू रहती है वो रहती है हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू। तो हमें वी आर एम एस निकालने के लिए हमें रूट रूट टू से डिवाइड करना पड़ेगा, वोल्टेज हमारे पास ट्वेंटी डिवाइड बाय हम लोग उसको रूट टू करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू थी, हमने डिवाइड बाय रूट टू से किया, तो then we have converted into the R M S value. Again we will multiply I R M S को, तो हमारे पास में ten divide by root two करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास सिर्फ मैक्सिमम वैल्यू बताइए, multiplied by cos of sixty degree, ठीक है। इसको आप कंप्लीटली सॉल्व करते हैं तो हमारे पास में जो है करेक्ट आंसर निकल के आएगा इसका, वो रहेगा हमारा फिफ्टी वाट। सिंपल सा आंसर था, option B will be the correct answer in this case. मैं आपको इसको इरेज कर देता हूँ, एक चीज़ मेंशन कर देता हूँ, बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर हमें कॉस सिक्सटी साइन थर्टी निकालना नहीं है, तो उनको मैं मेंशन कर देता हूँ। ये सेशन अभी भी हमारे पास अवेलेबल है, चुटकियों में निकाले sine thirty cos one twenty tan forty five की वैल्यू। थोड़ा सा समय दीजिएगा, किस तरीके से इसकी वैल्यूज रिटेन करना, आपको याद करना, ये सभी इस सेशन में मैंने मेंशन किया है। अगर आपको सेशन की लिंक चाहिए होगी तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्रोवाइड कर देता हूँ। अगर आपके वही कोई कंसर्न आती है, अगर आपको ये लिंक ढूंढने में दिक्कत जाती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपको इसके लिंक मैं प्रोवाइड कर देता हूँ। ये सेशन जाके जरूर वॉच कीजिएगा, यूट्यूब पे अवेलेबल है फ्रीली।
काफ़ी सारा आपका डाउट जो है आपका क्लियर हो जाएगा। और ये सारी वैल्यूज आपको पता होना, होना जरूरी है। मैंने लास्ट टाइम भी आपको मैंने सेशन में मेंशन किया था कि ये सारे वैल्यूज को अभी मैं आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करूंगा, तो ये भी सेशन आप जाके देखिएगा। एंड अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो जरूर Electrical Engineering MCQs के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि एक एक सब्सक्रिप्शन हमें काफ़ी मोटिवेट करता है इसी तरीके से क्वालिटी और अफोर्डेबल कॉन्टेंट आपके लिए टाइम टू टाइम प्रोवाइड करने के लिए। तो क्लियर है, बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is The graph associated with an electrical network has a 7 branches and the 5 nodes. The number of independent KCL equations and number of independent KVL equations respectively are dash. ठीक है, अगर हमारे पास में बताया गया कि एक सर्किट में, एक नेटवर्क में 7 ब्रांचेस एंड 5 नोड है, तो हमारे पास में number of independent KCL equations कितने हो जाएंगे, n minus one. ठीक है, n minus one, जहाँ पे n मतलब है नोड्स। ठीक है, तो 5 minus one will be equals to 4, तो हमारे पास में 4 नोड हो जाएगा। ठीक है, sorry, number of KCL equations कितने रहेंगे, वो रहेगा हमारे पास 4। तो बट ऑब्वियसली ऑप्शन डी में इसका करेक्ट आंसर है, तो हम लोग उसको करेक्ट आंसर मार्क कर सकते हैं। बट अगेन यहाँ पे जो नंबर ऑफ केवीएल इक्वेशंस की बात करते हैं, ठीक है, तो वो रहते हैं हमारे पास में b minus n plus one. Okay, b minus n मतलब seven minus five plus one कितने रहेंगे हमारे पास, seven minus five will be to two plus one will be to three, तो तीन हमारे पास में केवीएल इक्वेशंस रहेंगे। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। ये इस तरीके से क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में जरूर पूछे जाएंगे। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन आपको एज अ होमवर्क की तरह दे रहा हूँ गाइस, छोटा सा फॉर्मूला आपको सब्स्टिट्यूट करना रहेगा। A lap wound DC generator having a 250 armature conductor runs at a 1200 RPM. If the generated EMF is equal to 200 volt, then the operating flux of the generator will be dash. ठीक है, EA will be equals to 5 PZN upon 60A। इस फॉर्मूला में वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके आप जो है ऑपरेटिंग फ्लक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं, which is five का वैल्यू निकाल सकते हैं। अब लैप वाउंड है तो A is equals to P हो जाएगा। ठीक है, अब आपको मुझे बताओ ये लिखने की जरूरत रहती है क्या, आप five P Z N upon sixty A, ठीक है, तो आप ए और पी को एलिमिनेट कर सकते हो, बट ऑब्वियसली वो कैंसिल आउट ही हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे ए का भी वैल्यू बताया गया, हमारे पास में ऑपरेटिंग वोल्टेज भी बताया गया। ठीक है, ये ये भी वैल्यू बताई गई है, क्लियर है। और हमारे पास में कितने आरपीएम पे रन हो रहा है वो भी हमारे पास बताया, नंबर ऑफ कंडक्टर्स कितने हैं, ठीक है, 250 कंडक्टर्स भी बताए गए, 60 तो कांस्टेंट है, सिर्फ हमें फ्लक्स का वैल्यू निकालना है, आप आसानी से निकाल सकते हो। करेक्ट आंसर आ जाता है इसका 0.04 webers. Option C will be the correct answer in this case, जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा। Next question is the if the energy meter disc makes the 10 revolution in 100 seconds, then the load of a 450 watt is connected to it. Meter constant in revolution per kilowatt hour will be dash. ठीक है, मीटर कांस्टेंट का यूनिट क्या रहता है, रिवॉल्यूशन पर किलोवाट आवर। ये Diploma Engineer Trainee के एग्जामिनेशन में इस तरीके से यूनिट्स पूछे जा सकते हैं। ठीक है, ये आपको मैं बता देता हूँ। अब देखिए गाइस, ये जो एनर्जी रहती है ये रहता है हमारे पास वोल्टेज। ठीक है, E will be equal to what, ये रहता है हमारा voltage multiplied by current multiplied by हमारे पास में कॉस ऑफ फाई, ठीक है, multiplied by time into ten raised to power minus three, ठीक है। अगर हम लोग जो है आ, ये जो टाइम है हमारे पास में वो हमारे पास में हंड्रेड सेकंड्स में, ठीक है, नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन है, कितना रिवॉल्यूशन कर रहा है वो टेन रिवॉल्यूशन है, ये भी हमारे पास वैल्यू बताई गई है, ठीक है। तो जो हंड्रेड सेकंड में एनर्जी सप्लाई होती है, ठीक है, energy supplied in hundred second, I change the colour, ठीक है, राइट सी, तो वो कितना रहेगा फोर फिफ्टी इंटू करंट का वैल्यू कितना है हमारे पास गाइस, ठीक है, विच इज बट ऑब्वियस है, यहाँ पे फोर फिफ्टी वाट है, ठीक है, ना कि हमारे पास वोल्टेज है, तो क्या हमारे पास जो डायरेक्टली वैल्यू रहेगा वी एन आई का, it will be equals to power, ठीक है। तो पावर ही हमारे पास कितना है फोर फिफ्टी वाट है, मल्टीप्लाइड बाय हमारे पास कॉस फाई, ठीक है। कॉस फाई की अगर हमारे पास बात बताई जा रही है तो इस केस में हम लोग इसको वन कंसिडर करेंगे, मल्टीप्लाइड बाय टाइम, ठीक है, टाइम कितना रहेगा one hundred divide by thirty six hundred, ठीक है, multiplied by ten raised to power minus three. तो ये हमारे पास में जो वैल्यू आ जाती है twelve point five into ten raised to power minus three kilo watt hour, okay. ये आ गया हमारे पास में जो एनर्जी सप्लाई की गई है ना हंड्रेड सेकंड। अब देखिए जो नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन हो रहे हैं टेन रिवॉल्यूशन हो रहे हैं, ठीक है, टेन रिवॉल्यूशन हो गए, तो हमारा मीटर कांस्टेंट क्या रहेगा, metre constant will be equals to, ठीक है, ये number of revolution, number of revolution divided by ये क्या रहेगा किलो वाट आवर, ओके। तो किलो वाट आवर का हमारे पास वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते थे, नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन में हमारे पास बताया कि टेन डिवाइडेड बाय और twelve point five into ten raised to power minus three, ठीक है। तो अगर ये ten raised power minus three अगर हमारे पास में न्यूमरेटर में चला था तो ten raised power plus three हो जाता है, ठीक है। अगर one divide by twelve point five which is equal to eight, ठीक है, तो ये हमारे पास ये वैल्यू आ जाता है eight hundred revolution per kilo watt hour, okay. Option B इसका करेक्ट आंसर आ जाता है, ठीक है। इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन एनर्जी मीटर पे डेफिनेटली पूछा जाएगा, ठीक है। कंटिन्यू करते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question again very simple question पूछा गया। The maximum efficiency of a hundred KVA transformer having iron loss of 900 kilowatt and full load copper loss of sixteen hundred watt is occurs at dash, ठीक है। मैक्सिमम एफिशिएंसी के लिए जो हमारा फॉर्मूला रहता है गाइस, ठीक है, परसेंटेज एक्स, एक पर्टिकुलर फ्रैक्शन ऑफ एफिशिएंसी का फॉर्मूला अगर हम लोग बात करते हैं, ठीक है, तो वो रहता है अंडर रूट ऑफ, ठीक है, W I upon W C U, okay. ये ध्यान दीजिएगा, जो एफिशिएंसी आती है हमारे पास सम फ्रैक्शन ऑफ लोड पे, वो हमारा ये फॉर्मूला है, ठीक है। अगर हम लोग केवीए की बात करते हैं तो full load KVA into W I upon W C U ये हो जाएगा, ठीक है। केवीए एट मैक्सिमम एफिशिएंसी ये हमारा किस तरीके से आएगा, full load KVA multiplied by under root of W I upon W C U. Okay, तो we will substitute the values as well, ठीक है। Hundred into W I iron losses कितने नाइन हंड्रेड डिवाइडेड बाय हमारे पास में जो कॉपर लॉसेज है full load copper losses which is sixteen hundred, ठीक है। नाइन हंड्रेड का जो वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, ये कितना रहेगा hundred into thirty divide by इसका आएगा फोर्टी, ठीक है, फोर जीरो, ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाता है, three by four which is equal to point seven five, point seven five into hundred which is equal to seventy five K V A. Option A will be the correct answer in this case. पढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन हमें पूछा गया गाइस, काफी सिंपल तो क्वेश्चन है again, at which of the frequencies is the skin effect is noticeable. कौन से फ्रीक्वेंसीज पे स्किन इफेक्ट नोटिसेबल है, ठीक है, तो वो हायर फ्रीक्वेंसीज पे हमें स्किन इफेक्ट नोटिसेबल होता है। स्किन इफेक्ट के क्या कारण होते हैं गाइस और क्या उसके परिणाम होते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और कौन से कौन से फैक्टर्स पे स्किन इफेक्ट डिपेंड करता है वो भी हमें मेंशन कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, एज अ होमवर्क की तरह दे रहा हूँ आपको। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is in an armature winding the distance between the segment to which ends of the coil are connected is dash, ठीक है, एक आर्मेचर कॉइल में जो डिस्टेंस रहता है between the segment to which, जहाँ पे कॉइल हमारे कनेक्ट रहते हैं, जहाँ से सेगमेंट के बीच का जो डिफरेंस होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं कम्यूटेटर पिच का, ठीक है, जहाँ पे कॉइल कनेक्टेड है, ठीक है, ये एग्जैक्ट इतना जो डिफरेंस है ये कहलाते हैं Y C which is commutator pitch. The distance measured in terms of the commutator segment between the segment to which the two ends of the coils are connected, जो एंड है कॉइल के यहाँ पे कनेक्ट है उसके बीच का जो डिफरेंस होता है वो रहता है हमारा उसमें कम्यूटेटर पिच, ठीक है, उसको हम लोग डिनोट करते हैं वाई सी से। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The question is what is the loss in a watt for a three wire DC system. ये सेम क्वेश्चन प्रीवियसली mahadiscom MAHATRANSCO के एग्जामिनेशन में पूछा गया था, तो हमें हमारे पास पूछा गया थ्री वायर डीसी सिस्टम के लिए लॉस इन वैट कितना रहेगा, तो ये रहेगा P square divide by two V. Okay, option A will be the correct answer in this case. कुछ आपको जो टाइप्स ऑफ डीसी सिस्टम और उसके loss of loss in watts है जो आपको उसको टेबल मेंशन किया है मैंने, वो आपको थोड़ा पढ़ के रखना होगा। ये काफ़ी फ्रिक्वेंटली पूछा गया है ठीक है, कोर्सेज के अंदर हमने कंप्लीट चार्ट ही आपको प्रोवाइड करके रखा है, ठीक है। सो बढ़ते भी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन अगेन सिंपल है और अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया ये क्वेश्चन का आंसर, तो आपको उसका आंसर मैं अभी मेंशन नहीं करूंगा, आपको खुद ही को ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन में जो है ट्रांजिस्टर में करंट गेन कौन से लेटर से, कौन से ग्रीक लेटर से हम लोग डिफाइन करते हैं, इन पांचों ऑप्शन में से जो करेक्ट आंसर है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा, ठीक है। मूव करते हैं अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन इज ट्रायंगुलर वेव का फॉर्म फैक्टर क्या होता है। अब देखिए फॉर्म फैक्टर का आपको एक तो पहले डेफिनेशन पता होना चाहिए, वो होता है R M S value divide by average value, ठीक है। उसी तरीके से जो पीक फैक्टर होता है उसका डेफिनेशन होता है पीक वैल्यू, ठीक है, divide by the R M S value, okay. तो आपको साइन वेव, ट्रायंगुलर, स्क्वायर और स्क्वायर वेव और सॉ टूथ वेव के लिए R M S, peak factor और फॉर्म फैक्टर पता होना चाहिए। जो ट्रायंगुलर वेव का फॉर्म फैक्टर रहता है वो रहता है one point one five four, option C इसका करेक्ट आंसर रहता है। बहुत बार स्टूडेंट इन सभी सभी सिंपल से क्वेश्चंस में ही गलती करा जाते हैं, ठीक है। तो आपको सभी वेव फॉर्म्स के R M S value, peak factor और फॉर्म फैक्टर पता होना चाहिए, एंड साथ ही साथ आपको जो फॉर्म फैक्टर और पीक फैक्टर का डेफिनेशन है वो भी आपको आना जरूरी है, ओके।
बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगेन आपको आई रूल से क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जा सकता है कि according to the Indian electricity rule 1956 rule number 54 discuss करता है about the declared voltage of supply to the consumer wherein for a high voltage what is the tolerance on the lower side. अब देखिए हाई वोल्टेज की अगर हम लोग बात करते हैं तो लोअर साइड पे टॉलरेंस लिमिट कितना होना चाहिए, तो वो होना चाहिए 9% गाइस, ठीक है। अगर हम लोग हायर वोल्टेज की, जहाँ पे हमारे पास वोल्टेज रेंज रहता है 650 वोल्ट से लेके 33 केवी के रेंज में, ठीक है, 33 केवी, ये कौन सा रूल के अकॉर्डिंगली आई रूल नंबर 54। तो उस केस में जो है हमारे पास में प्लस सिक्स परसेंट जो है हमारा हायर साइड रहना चाहिए एंड 9% जो है हमारे लोअर साइड में रहना चाहिए। क्लियर है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर जाता है। अगर हमारे पास लो और मीडियम वोल्टेज है, अगर 650 वोल्ट तक वोल्टेजेस है तो हमारे पास में प्लस माइनस सिक्स परसेंट तक ये टॉलरेबल रेंज होती है। अगर हम लोग एक्स्ट्रा वोल्टेज की बात, बात करें तो प्लस टेन परसेंट हायर साइड में रहता है और माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट जो है हमारा लोअर साइड में रहता है। तो तीनों चारों कंडीशंस आपको पता होना जरूरी है। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Again question very important question, simple सा ही क्वेश्चन है। एक नाइक्रोम वायर यूज किया गया है एक कॉइल को बनाने के लिए हीटर में, ठीक है। अब देखिए हीटर में जो कॉइल यूज होती है वो नाइक्रोम की बनाई रहती है, ठीक है। कॉइल हमें बनानी है, इसका रेजिस्टेंस है 2 ओम पर मीटर, हर मीटर में 2 ओम्स का रेजिस्टेंस आ जाए। तो हमारे पास कितना लेंथ ऑफ वायर रिक्वायर्ड रहेगा अगर हमें 1 किलो वाट का हीटर बनाना होगा 200 वोल्ट्स के लिए, ठीक है। तो P is equals to R square, sorry P is equals to V square by R, इस फॉर्मूला को आप याद करके अच्छे तरीके से आंसर निकाल सकते हो। अभी हमारे पास रेजिस्टेंस पर मीटर बताया गया 2, ठीक है, 2 ओम पर मीटर है, वोल्टेज बताया गया 100 वोल्ट है, ठीक है। तो हम लोग इससे रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, R will be equals to V square, ठीक है। We square मतलब 200 स्क्वायर, 200 स्क्वायर, 200 का होल स्क्वायर, ठीक है, divide by P, P is what 1 kilowatt which is equals to 1000, ठीक है, 1000 वाट। तो हमारे 200 इंटू 200 डिवाइड बाय हमारे पास 1000 आ जाएगा, ठीक है, वन फाइव ज़ा, और यहाँ पे हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी ये रहेगी हमारे पास 40 ओम्स, ठीक है। अब देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, काफी स्टैंडर्ड है, बहुत बार एग्जामिनेशन पूछा जा चुका है, ठीक है। 40 ओम्स का इसका रेजिस्टेंस आ जाएगा। अब हमारे पास में जो है टोटल 40 ओम्स का रेजिस्टेंस आ गया, लेकिन हमारा रेजिस्टेंस कितना है कॉइल को बनाने के लिए, ठीक है, वो कॉइल को बनाने के लिए पर मीटर में 2 ओम्स का रेजिस्टेंस एग्जिबिट कर रहा है, ठीक है। तो लेंथ कितनी रहेंगी गाइस, सिंपल है, 40 डिवाइड बाय हम लोग 2 कर लेंगे तो 20 मीटर्स का जो हमारा लेंथ है वो रिक्वायर्ड रहेगा for making the nichrome wire for the heater itself, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर रहता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, एक फंडामेंटल कॉन्सेप्ट के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। Again very very important question, economics of power generation, इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो question is the ratio of dash to the maximum demand during a given period is known as a load factor, ठीक है। तो जो रेशियो रहता है max dash to the maximum demand, उसको हम लोग कहते हैं लोड फैक्टर। अगर आपको लोड फैक्टर का डेफिनेशन पता होगा तो वो सिंपल है, average demand upon the maximum load, यही इसका डेफिनेशन रहता है, यही मैंने आपको मेंशन किया था। एंड लोड फैक्टर का एक मेजर क्रूशियल पॉइंट रहता है कि उसका जो वैल्यू रहता है, ठीक है, Value is always less than one. Simple है, जो डाइवर्सिटी फैक्टर होता है उसी का वैल्यू हमारा ग्रेटर देन वन रहता है। ओके, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर रहता है। मैं रिकमेंड करूंगा प्लीज आप जाके इकोनॉमिक्स ऑफ पावर जनरेशन का सेशन देखिएगा, हमारे पास यूट्यूब पे अवेलेबल है। नेक्स्ट सेशन के लिए मैं आपको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ, उसका करेक्ट आंसर मैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। क्वेश्चन क्या है, determine the frequency of the periodic waveform shown here. ठीक है, यहाँ पे जो पीरियोडिक वेवफॉर्म बताई गई है उसका फ्रीक्वेंसी क्या होगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। ठीक है, एंड अगर आप चाहते हो कि mahatransco के एग्जामिनेशन में आप बेस्ट स्कोर कर सको तो आपको हमारे इस मॉक टेस्ट को आज ही एनरोल करना होगा। ये आपके महाडिस्कॉम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। मॉक फिफ्टी इस कूपन कोड का इस्तेमाल करके आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हो। एंड साथ ही साथ जो हमने कोर्सेज रिकमेंड किए आपके टेक्निकल के कोर्सेज के लिए, इसके कूपन कोड आप याद रख के हमारे एप्लीकेशन पे जाके जरूर ज्वाइन कीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहेगा आपके एग्जामिनेशन के लिए। कोई भी चांस आप छोड़िएगा मत। ठीक है, आपको आज का सेशन कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करके बताइएगा guys. I wish you all the best for your examination. आपको हमारे Capituts और Electrical Engineering MCQs के यहाँ पे चैनल को क्लिक करके सब्सक्राइब करना होगा। TELEGRAM Channel से जुड़े रहेगा सो दैट आपको डेली फ्री प्रैक्टिस क्विजेस और क्वेश्चंस आपको मिलते रहे। रिसेंट सेशन को देखने के लिए आप इसको क्लिक करके भी वॉच कर सकते हो। So thank you for watching this session guys, have a nice day. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में जल्दी से जल्दी।